Hello everyone, welcome to BPSC Adda. BPSC Adda पर आप सभी का स्वागत है। आज के इस सेशन में हम बीपीएससी के द्वारा आयोजित होने वाले हेड टीचर और हेडमास्टर के लिए महत्वपूर्ण जीके जीएस के प्रश्नों को कवर करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का सेशन। यदि सेशन आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के बीच शेयर जरूर कीजिएगा। आज का हमारा पहला प्रश्न है, इनमें से किस भारतीय को गुरुदेव के नाम से जाना जाता है? तो गुरुदेव की अगर हम बात करें तो गुरुदेव के नाम से कौन जाने जाते थे? रविन्द्रनाथ टैगोर को गुरुदेव के नाम से जाना जाता था। तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा option B, Rabindranath Tagore. Question number दो है, जय जवान जय किसान का नारा किसके द्वारा दिया गया था? A Jawaharlal Nehru, B Lal Bahadur Shastri, C Atal Bihari Vajpayee and D Morarji Desai. जय जवान जय किसान का जो नारा है वह लाल बहादुर शास्त्री के द्वारा दिया गया था। तो इस प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा? लाल बहादुर शास्त्री। यहीं पर एक चीज और बताना चाहूंगा कि जय जवान जय किसान और जय विज्ञान का नारा अगर आप पूछे, यानी इसमें जय विज्ञान भी अगर जोड़ दे तो वहां पर आंसर आपका क्या हो जाएगा? अटल बिहारी वाजपेयी। जय जवान जय किसान लाल बहादुर शास्त्री, जय जवान जय किसान और जय विज्ञान पूछे तो अटल बिहारी वाजपेयी। क्वेश्चन नंबर तीन है, स्वतंत्र भारत के पहले भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? इस प्रश्न को काफी ढंग से पढ़ना है, अच्छे से पढ़ना है आपको एग्जामिनेशन में। वहां पर अगर भारतीय हटा देगा तो आपका क्वेश्चन बन जाएगा स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे, तो आपका आंसर चेंज हो जाएगा, वहां पर हो जाएगा लॉर्ड माउंटबेटन। लेकिन यहां पर पूछ रहा है स्वतंत्र भारत के पहले भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे, तो आपका आंसर हो जाएगा C Rajagopalachari. Question number four देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, महात्मा गांधी ने सर्वप्रथम किस किसान आंदोलन में भाग लिया था? तो महात्मा गांधी के द्वारा सर्वप्रथम 1917 में चंपारण में किसान जो नील की खेती था वहां पर जो उनको शोषण किया जा रहा था, तो चंपारण में ही महात्मा गांधी के द्वारा सर्वप्रथम भाग लिया गया था। तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी चंपारण 1917 में, राइट। राजकुमार शुक्ल का नाम याद रखिएगा, एक प्रश्न राजकुमार शुक्ल से भी बनता है वहां पर, क्योंकि बार बार यह पूछा जाता है कि किसके बुलावे पर महात्मा गांधी ने सर्वप्रथम चंपारण में अपना जो पदयात्रा शुरू किया था, चंपारण में किसानों की जो दुर्दशा थी उसको देखने के लिए, तो वो थे राजकुमार शुक्ल और उन्हीं के बुलावे पर महात्मा गांधी सर्वप्रथम बिहार आए थे। तो राजकुमार शुक्ल जी का नाम जरूर याद रखिएगा। तो क्वेश्चन नंबर चार आपने देखा कि महात्मा गांधी ने सर्वप्रथम किस किसान आंदोलन में भाग लिया, तो आपका आंसर हो जाएगा चंपारण। क्वेश्चन नंबर फाइव है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व बिहार में किसके द्वारा किया गया था? देखिए अठारह सौ सत्तावन का जो क्रांति था उसमें हर जगह से, चाहे वो लखनऊ ले लीजिए, दिल्ली ले लीजिए, बिहार ले लीजिए, बरेली ले लीजिए, हर जगह से एक नेता थे। उसी प्रकार बिहार से भी एक प्रमुख नेता थे, उनका नाम था कुंवर सिंह। तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कुंवर सिंह।
क्वेश्चन नंबर सिक्स है, मुस्लिम लीग का गठन कब किया गया था? काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, मुस्लिम लीग से प्रश्न बार बार बनता है आपके एग्जामिनेशन में। तो मुस्लिम लीग की अगर हम बात करें तो मुस्लिम लीग का जो गठन है 1906 में किया गया था। तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1906। दिसंबर 1906 में ढाका में इसकी स्थापना किया गया था और जो इसका प्रस्ताव था ये ढाका में नवाब सलीमुल जो सलीमुल्लाह खान थे उनके द्वारा दिया गया था और इसका मुख्यालय लखनऊ में बनाया गया था। अगर आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि मुस्लिम लीग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे, तो प्रथम अध्यक्ष आगा खां थे। इसके संस्थापक थे सलीमुल्लाह खान। इन्हीं के द्वारा जो प्रस्ताव था मुस्लिम लीग के गठन का वो दिया गया था, लेकिन इसके प्रथम अध्यक्ष कौन थे? आगा खां। अगर उद्देश्य की बात करें तो मुस्लिम लीग के गठन का उद्देश्य था ब्रिटिश सरकार के प्रति मुसलमानों में निष्ठा को बढ़ाना। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, किस दिल्ली सुल्तान ने रक्त एवं लौह की नीति अपनाई? यानी रक्त और लौह की नीति इनमें से किस दिल्ली के सुल्तान के द्वारा अपनाया गया? ए इल्तुतमिश, बी बलबन और C Alauddin Khilji and D Muhammad bin Tughlaq. तो रक्त और लौह की नीति की अगर हम बात करें तो बलबन के बारे में ही यह कहा गया है कि उसने रक्त और लौह की नीति अपनाई थी। बलबन ने का एक थ्योरी था जिसको राजत्व सिद्धांत के रूप में जाना जाता है और जिसकी दो प्रमुख विशेषताएं थी। वह कौन थी? पहला था सुल्तान का पद ईश्वर के द्वारा प्रदत्त होता है और दूसरा था कि सुल्तान का निरंकुश होना आवश्यक है। ठीक है, तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा बलबन। क्वेश्चन नंबर एट है, कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी थी। तो कुतुबुद्दीन ऐबक की जो राजधानी थी वह कहां थी? लाहौर में। इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा option A Lahore. Question number nine है, ढाई दिन का झोपड़ा क्या है? ए मस्जिद, बी मंदिर, सी संत की झोपड़ी और डी मीनार। तो कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा ही अजमेर में एक मस्जिद का निर्माण कराया गया था जिसका नाम है ढाई दिन का झोपड़ा। तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मस्जिद। कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा बनाए गए अन्य मोन्यूमेंट्स की अगर हम बात करें तो दिल्ली में कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा कुब्बत उल इस्लाम मस्जिद का निर्माण कराया गया था। इसके अलावा दिल्ली में ही महरौली में अगर आप जाएंगे तो दिल्ली के जो महरौली है वहां पर कुतुब मीनार आप देखे होंगे। तो कुतुब मीनार जो है उसका नींव जो है वो कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा ही दिया गया था, जिसे बाद में इल्तुतमिश के द्वारा पूरा करवाया गया था। तो जो महरौली का कुतुब मीनार है वह किसके द्वारा बनवाया गया था? वह कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा बनाया गया था, जिसे इल्तुतमिश के द्वारा पूरा जो है यानी कंप्लीट करवाया गया था।
क्वेश्चन नंबर टेन है, नालंदा बिहार को विध्वंस किसने किया था? यानी जो नालंदा बिहार था उसको डिस्ट्रॉय किसने किया था? A Iltutmish, B Bakhtiyar Khilji, C Alauddin Khilji, D Muhammad bin Tughlaq. Nalanda Vihar को विध्वंस करने वाला था बख्तियार खिलजी, तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा option B Bakhtiyar Khilji, right. Question number eleven है, इल्तुतमिश ने बिहार में अपना प्रथम सूबेदार किसको नियुक्त किया था? इल्तुतमिश ने बिहार में अपना प्रथम सूबेदार किसको नियुक्त किया था? प्रथम सूबेदार इल्तुतमिश की अगर हम बात करें तो 1225 ईस्वी में इल्तुतमिश ने बिहार शरीफ पर अधिकार कर लिया था और उसके बाद राजमहल की पहाड़ियों में तेलियागढ़ी के समीप हिसामुद्दीन एवाज को पराजित किया था उसने। और उसके बाद आप देखेंगे कि हिसामुद्दीन एवाज के स्थान पर इल्तुतमिश के द्वारा मलिक जानी को बिहार का प्रथम सूबेदार नियुक्त कर दिया जाता है। तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी मलिक जानी, यानी इल्तुतमिश के द्वारा बिहार का प्रथम सूबेदार मलिक जानी को नियुक्त किया गया था। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, होम रूल लीग की स्थापना कब हुआ था? होम रूल लीग की स्थापना कब हुआ था? तो होम रूल लीग की स्थापना जो है 1916 में हुआ था। तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 1916। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, बिहार का प्रथम मुस्लिम विजेता कौन था? बिहार का प्रथम मुस्लिम विजेता कौन था? तो जो बिहार का प्रथम मुस्लिम विजेता था वह कौन था? वह था बख्तियार खिलजी। इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा option B Bakhtiyar Khilji. Question number fourteen है, कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी थी। तो कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी आपने देखा ही कि कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी कहाँ थी? लाहौर में। यह क्वेश्चन रिपीट हो गया है। कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी कहाँ थी? लाहौर में। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, महात्मा गांधी का जन्म से। तो बताइए महात्मा गांधी का जो जन्म है वह कब हुआ था? तो आपको मालूम होगा कि 2 अक्टूबर को हम महात्मा गांधी के जन्म दिवस के रूप में मनाते हैं। तो महात्मा गांधी का जन्म जो है 2 अक्टूबर 1869, यानी option C will be the correct answer. Question number 19 है, बिहार में वनावरण प्रतिशत कितना है? Okay, before that question number 16 हमें देखना है। क्वेश्चन नंबर 16 क्या है? बिहार विधानसभा में सीटों की कुल संख्या कितनी है? तो जैसा कि आपको मालूम है कि बिहार का जो विधानसभा है और बिहार में भी विधान परिषद भी है, तो जो लेजिस्लेटिव यहाँ का है वो बिहार लेजिस्लेटिव असेंबली और लेजिस्लेटिव काउंसिल के रूप में डिवाइड है। और जो बिहार विधानसभा है उसमें सीटों की कुल संख्या 243 है। तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा 243। बिहार विधानसभा में सीटों की कुल संख्या क्या है? 243।
तो बाई कैमरल है बिहार में। क्या है? बाई कैमरल, यानी विधानसभा भी है और विधान परिषद भी है। और आपको मालूम होगा कि टोटल भारत में मात्र छह ऐसे राज्य हैं जहां पर ये द्विसदनात्मक है, राइट, यानी विधान परिषद और विधानसभा दोनों है। क्वेश्चन नंबर 17 देखते हैं। विधान बिहार विधान परिषद में सीटों की कुल संख्या। पहले आपने देखा बिहार विधानसभा में सीटों की कुल संख्या, अब आपको बताना है कि बिहार विधान परिषद में सीटों की कुल संख्या कितनी है। तो बिहार विधान परिषद में सीटों की जो कुल संख्या है वह है 75। तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 75। अगला प्रश्न है, बिहार में अनुमंडल की कुल संख्या कितनी है? तो बिहार में जो अनुमंडल की कुल संख्या क्या है वह है 101। इस प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा आपका? Option D 101। Question number 19 है, बिहार में वनावरण प्रतिशत कितना है? Indian state of forest report 2021 के अनुसार आपको बताना है कि बिहार में वनावरण प्रतिशत कितना है। ए 9.5 प्रतिशत, बी 7.75 प्रतिशत, सी 7.84 प्रतिशत या डी 8.78 प्रतिशत। तो बिहार में जो वनावरण प्रतिशत है वो है 7.84 प्रतिशत। तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 7.84 प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर 20 है, प्रथम जैन संगति का आयोजन कहाँ हुआ था? यहां आपसे पूछा जा रहा है प्रथम जैन संगति का आयोजन कहाँ हुआ था, बौद्ध संगति नहीं पूछा जा रहा है। तो दो जैन संगति का आयोजन हुआ था, आपको बताना है कि प्रथम जैन संगति का आयोजन कहाँ हुआ था। तो प्रथम जैन संगति का आयोजन पाटलिपुत्र में हुआ था। तो इस प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी पाटलिपुत्र। तो ये थे, थे कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। आई होप ये प्रश्न आपको अच्छे लगे होंगे। अगर अच्छे लगेंगे तो वीडियो को लाइक और अपने कमेंट कमेंट सेक्शन में लिखकर मुझे जरूर बताएं। धन्यवाद।